हेलो एवरीवन, मैं Mithun Singh स्वागत करता हूं आप सभी का। आशा करता हूं आप सभी बहुत अच्छे होंगे। असिस्टेंट प्रोफेसर की रिक्रूटमेंट आई है और याद रखिए भारत के किसी भी कोने से आप इसे अप्लाई कर सकते हो। मुझे पता है बहुत सारे आपके डाउट रहेंगे, नीचे कमेंट सेक्शन में आपको पूछ लेना है, लेकिन आपसे एक रिक्वेस्ट है, पूरी वीडियो देख लीजिएगा। आपके सारे डाउट मैं कहता हूं 99% डाउट आपके खत्म हो जाएंगे। फिर भी अगर नहीं होता है तो कमेंट सेक्शन में आप पूछ सकते हो। बाय द वे, आपकी सब्जेक्ट क्या है नीचे कमेंट करके वो जरूर बताएं कि जैसे किसी का हो सकता है कि फिजिक्स हो, केमिस्ट्री हो, किसी का म्यूजिक हो सकता है, किसी की लाइब्रेरी एंड साइंस हो सकती है, आर्ट एंड क्राफ्ट हो सकता है। तो नीचे कमेंट करके जो है आप सिलेबस का, आई मीन जो आपका जो सब्जेक्ट है वो नीचे कमेंट करके जरूर बताएं। तो चलिए आगे बढ़ते हैं। और असिस्टेंट प्रोफेसर की जो VACANCY आई है, सैलरी आपको अस्सी हजार से भी अधिक मिलने वाली है, उसके बारे में हम लोग बात करेंगे। लास्ट डेट देखिए इसकी रहने वाली है 28 मार्च 2024 को। तो 28 मार्च 2024 से पहले आपको अप्लाई कर लेना है। और ये परमानेंट VACANCY है। सबसे अच्छी बात यह है कि ये परमानेंट जॉब है। तो चलिए सीधे मैं आपको पीडीएफ की ओर लेकर चलता हूं। बाय द वे पीडीएफ से मुझे याद आया, पीडीएफ आपको कहां मिलेगा? हमारे टेलीग्राम चैनल पे। टेलीग्राम चैनल का लिंक आपको नीचे कमेंट सेक्शन में दे दिया गया है, वहां से भी आप जुड़ सकते हो। और ऑनलाइन आवेदन करने का जो वेबसाइट है वो भी मैं आपको अभी दिखा दूंगा, जहां से खुद से जो है वेबसाइट आई मीन जो है इस पीडीएफ को, इस नोटिफिकेशन को डाउनलोड कर सकते हो। सबसे पहले देख लीजिए आपका जो एप्लीकेशन फॉर्म है वो स्टार्ट होने की जो डेट है 21/2/2024, यानी कि 21 फरवरी से आप अप्लाई कर सकते हो। Last date of online application वो है 20/3/2024, यानी 20 मार्च तक अप्लाई कर सकते हो। और हार्ड कॉपी वगैरह रिसीव करने की जो डेट है वो 28/3/2024 रखी गई है, यानी कि 20 मार्च तक आपको एनी हाउ अप्लाई कर लेना है। अगर मैं सैलरी की बात करूं तो यहां से देख लो, सत्तावन हजार सात सौ रुपए से लेकर एक लाख बिरासी हजार चार सौ रुपए तक आपको मिलेगा। और जो एकेडमिक पे है लेवल 10 का वो आपको मिलने वाला है, तो पे स्केल सेवंथ सी पी सी मिलने वाला है। टोटल 88 वैकेंसीज आई है। कौन-कौन से पोस्ट किया ये सबसे पहले वो देख लेते हैं। अगर आपका इसमें सब्जेक्ट नहीं है तो पूरी वीडियो देखने की आपको जरूरत नहीं है। तो चलिए एक एक करके हम लोग देख लेते हैं। School of arts and information sciences के रिक्रूटमेंट है, जिसमें देखो दो पोस्ट है। पहले है लाइब्रेरी एंड इंफॉर्मेशन साइंस, फिर है fine art and performing arts की रिक्रूटमेंट है। अब देखो दूसरा जो है school of humanities and social science, इसमें आपको ancient Indian history, culture and archaeology देखने को मिलेगा। इसके अलावा economics, philosophy, psychology, political science और पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन देखने को मिलेगा। इसी में छठा सब्जेक्ट है सिक्स्थ नंबर पे सोशलॉजी एंड सोशल वर्क। यहाँ से आप जो VACANCY एस सी एस टी के लिए कौन सी सीटें रिजर्व है, ई डब्ल्यू एस के लिए कौन सी सीटें रिजर्व है, वो आप यहाँ से टेली में देख पाओगे। अगला जो सब्जेक्ट है वो देख लो school of language, school of applied science में यहाँ पे देख लो स्कूल ऑफ लैंग्वेजेस में आपको जो है इंग्लिश और अदर यूरोपियन लैंग्वेज मिलेगा, हिंदी भी आपको देखने को मिलेगा।
स्कूल ऑफ अप्लाइड साइंस में जो है एंथ्रोपोलॉजी देखने को मिलेगा, क्रिमिनोलॉजी और फॉरेंसिक साइंस देखने को मिलेगा, जनरल एंड अप्लाइड ज्योग्राफी भी देखने को मिलेगा। School of engineering and technology में आपको जो है अप्लाइड जियोलॉजी देखने को मिलेगा, फार्मास्यूटिकल साइंस भी देखने को मिलेगा। स्कूल ऑफ बायोलॉजिकल साइंस में देखो बॉटनी दिखेगा, बायोटेक्नोलॉजी देखने को मिलेगा, माइक्रोबायोलॉजी, इसके अलावा जो है जूलॉजी आपको देखने को मिल जाएगा। सातवें नंबर पे आते हैं, बहुत ज़्यादा सब्जेक्ट है नहीं। School of mathematics and physical sciences में आपको जो है कंप्यूटर साइंस और एप्लीकेशन देखने को मिलेगा, मैथमेटिक्स और स्टैटिक्स देखने को मिलेगा, फिजिक्स आपको देखने को मिलेगा। School of commerce and management की बात करें तो बिजनेस मैनेजमेंट आपको देखने को मिल जाएगा। स्कूल ऑफ लॉ में देखें तो लॉ आपको देखने को मिलेगा। स्कूल ऑफ एजुकेशनल स्टडीज में जो है यौगिक sciences, adult education, life long learning education, education भी आपको देखने को मिल जाएगा। School of chemical sciences and technology की बात करें तो केमिस्ट्री की रिक्रूटमेंट आपको यहाँ पे देखने को मिलेगी। सेंटर की बात करें तो centre of studies on indigenous languages के बारे में आपको देखने को मिलेगा। तो टोटल 88 VACANCY है, यूआर के लिए 36 है, ईडब्ल्यूएस के लिए 8, ओबीसी के लिए 3, एससी एसटी के लिए जो है आपको एससी के लिए 11 और एसटी के लिए 27 VACANCY देखने को मिल जाएगी। सारी बातें यहाँ तक क्लियर हो गई, आगे बढ़ते हैं। अब यहाँ से देख लो मिनिमम क्वालिफिकेशन जो है हम लोग देख लेते हैं। उससे पहले मैं आपको वेबसाइट दिखा देना चाहता हूँ जहाँ से आप खुद जो है अप्लाई कर सकते हो। वेट ए मिनट, ये, ये रहा, ये देख लो, ये रहा इनका वेबसाइट, आप नोट डाउन कर लीजिए। W W W dot D H S G S U dot edu dot in पे आपको जाना है। यहाँ से आप ऑनलाइन आवेदन कर पाओगे, कैफे वगैरह में जाकर आप अप्लाई कर सकते हो। ठीक है, मैंने सब्जेक्ट की इंफॉर्मेशन दे दी आपको। अब देखो ये जो एजुकेशनल क्वालिफिकेशन है वो मैं आपके साथ साझा कर देता हूँ। क्वालिफाइड किस सब्जेक्ट में क्या-क्या होना चाहिए। अब देख लो यहाँ पे लिख दिया गया है मिनिमम क्वालिफिकेशन एंड एक्सपीरियंसेस। सबसे पहले देख लो ए नंबर में अगर आप देखोगे तो मास्टर्स डिग्री के साथ 55% होना जरूरी है और इक्विवेलेंट में। अब आगे देख लो, इसके अलावा जो सेक्शन बी में है, और यहाँ पे याद रखना इसमें जो है S C S T O B C को जो है कुछ छूट भी आपको देखने को मिलेगा। दूसरा क्वालिफिकेशन है नेट की, नेशनल एलिजिबिलिटी टेस्ट आपने क्वालिफाई कर रखी है तो भी आप अप्लाई कर सकते हो। आगे देखिए इसमें कुछ और बातें बताई गई है, एमफिल वगैरह अगर आपने कर रखी है, पीएचडी डिग्री कर रखी है तो भी आप अप्लाई कर सकते हो। इसके अलावा नेट, एस एल ई टी या फिर सेट, यानी कि मध्य प्रदेश का सेट भी अगर आपने क्वालिफाई कर रखा है, एस एल ई टी भी कर रखा है तो भी आप अप्लाई कर सकते हो। अभी मैंने क्या बोला, मध्य प्रदेश, यानी कि ये रिक्रूटमेंट कहाँ से है, डॉक्टर हरि सिंह गौर विश्वविद्यालय सागर, सागर कहाँ पड़ता है, मध्य प्रदेश में। याद रखिए ऑल ओवर इंडिया से कोई भी अप्लाई कर सकता है और नैक के द्वारा ए प्लस जो है इसको सर्टिफिकेट मिला हुआ है, दैट इज वेरी क्रिटिकल, और ये रेयर है कि इन लोगों को यहाँ पे मिला हुआ है, तो दैट्स मीन्स यहाँ पे आप अगर पढ़ाओगे तो बहुत बड़ी अपॉर्चुनिटी आपके लिए आई हुई है। ऑनलाइन आवेदन कर लीजिए। किसी तरह का कोई डाउट हो एज वगैरह की क्राइटेरिया के बारे में तो आप नीचे कमेंट करके पूछ सकते हो। फी के बारे में आपको मैं बता दूं, U R, O B C, E के लिए हज़ार रुपये, S C S T P W या फिर महिलाओं के लिए पाँच सौ रुपये का जो है यहाँ पे फी रखा गया है। याद रखिएगा, अगर कोई सर्विस कर रहा है तो उनको एन ओ सी यानी कि नो ऑब्जेक्शन सर्टिफिकेट जो है लाना होगा। इन चीज़ों का आप जो है ध्यान में रखोगे। और जो एप्लीकेशन है वो आपको ऑफलाइन भी करना है। इसके लिए देखो यहाँ पे लिख दिया गया है एप्लीकेशन का जो, एक मिनट, ये देखो ये रहा इनका एड्रेस। इस एड्रेस पे आपको स्पीड पोस्ट के माध्यम से भेजना है। यहाँ पे देखिए हाउ टू अप्लाई, अप्लाई कैसे करोगे। इंटरेस्टेड कैंडिडेट जो है इस वेबसाइट पे जाएंगे। कैंडिडेट को जो है एडवर्टाइज किया जाता है कि जो है एडवर्टाइजमेंट को केयरफुली देखें, उसके बाद जो है अप्लाई करें। Candidate are also advise to read the instruction C U चयन पोर्टल। चयन पोर्टल पर जाकर जो है उसको भी आपको रीड कर लेना है। ईमेल आईडी वगैरह जो है आपको देना है। इसके अलावा जो डॉक्यूमेंट है, जो चेंज ऑफ नेम सरनेम वगैरह है, वो भी आपको जो है यहाँ पे बता दिया गया है। याद रखिएगा इन चीज़ों को। और जो हार्ड कॉपी है, application form should be reached within the stipulated time in the superscribe application number, यानी कि आपको जो है हार्ड कॉपी भी भेजना होगा। तो याद रखिएगा हार्ड कॉपी भेजने का एड्रेस यहाँ पे इन्होंने दे रखा है। तो मेक श्योर आप क्या करो, स्पीड पोस्ट के माध्यम से जो है इसे भेज सकते हो। फिर से बता दूं, ये VACANCY कहाँ से आई है, मध्य प्रदेश से आई हुई है। तो जिन लोगों को अप्लाई करना है, जिन भाइयों बहनों को, please make sure on time आप जो है अप्लाई कर दें। और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा अपने दोस्तों और रिश्तेदारों सहेलियों तक शेयर करें, साझा करें, उन तक पहुंचाएं। किसी व्हाट्सएप या फिर टेलीग्राम चैनल पे इसको शेयर कर दें। वीडियो को यहाँ तक देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत शुक्रिया। Have a good day.